जौनपूर से बड़ी खबर आ रही है जहां समाजवादी पार्टी के मलहनी विधान सभा के जोनल प्रभारियों, सेक्टर प्रभारियों, बूत प्रभारियों की बैठक आयुजित की गई है और जिसका मुख्या थी थी समाजवादी पार्टी के राष्ट्य महासची विधायक लाल जी बर्मा ने बैठक को संबोदित करते हुए कहा कि समाजवादी पार्टी के पहचान उनके कारेकरताओं से देश में जितने भी राजनेतिक पार्टी हैं अगर सबसे मजबूत किसी पार्टी के कारे करता हैं तो हम समाजवादी पार्टी के हैं आज एक मजबूत संगठन तयार करने का लक्ष समाजवादी पार्टी ने अपने मुझे जौनपूर का प्रभार सौपाई आज मलहनी विधान सभा शेत्र के संगठन की सम्टा और समीक्षा में हर बूत पर मजबूत संगठन त्यार करने को मिल रही है जिस तरह राश्ट्र ध्यक्ष अखिलेश यादव ऐसे ही संगठन पूरे देश में पूरे प्रदेश में बनाना जाते हैं कि ऐसे ही बूत तक एक मजबूत संगठन त्यार करके 2024 के लोक सभा शुनाओं को लड़ना है और राश्ट्र ध्यक्ष अखिलेश यादव को मानना है कि जो हमारा बूत का कारे करता है वह सबसे बड़ा नेता है पूरे बूत जीत कर विधायक बसांसन बनता है और कारे करताओं का सम्मान और सर्वो परी है वही मलहनी विधायक लकी यादव ने सभी सेक्टर प्रभारियों के संगठन इबं रभारी लाल जी वर्मा का माला पहना कर स्वागत किया और आए हुए तमाम नेताओं का आभार प्रेक्ति किया वही सादर विधान सभा की सभी सेक्टर पूत प्रभारियों के बैठक हिंदी भवन में संपन हुनी इस कारेक्रम में पूर विधायक ललन प्रसाद यादव, शैरेनर यादव, ललन लाल भादुर यादव, राज रारायन बिंद, श्री राम यादव और राज बहादुर यादव, अरशत खान, हिसाम उद्दीन शा, डॉक्टर राजेनर यादव, राजेनर टाइगर, श्र कर्मचारी गर्णिस में शामिल हुए जौन पुर मेडिया हुँ संबादा था शादा बंसारे की रिपोर्ट वंदे भारत मीज़